मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में मौजूद हबीबगंज स्टेशन का नाम बदलकर रानी कमलापति railway station कर दिया गया है। इस फैसले के साथ ही प्रदेश में इतिहास को लेकर एक नई बहस छिड़ गई है। दरअसल रानी कमलापति एक गोंड रानी थीं, जिनका विवाह गिन्नौरगढ़ के राजा के साथ हुआ था। उन्हें गोंड राजवंश की अंतिम रानी भी माना जाता है और भोपाल में कमला पार्क भी उन्हीं के नाम पर बनाया गया है, जहां उनका एक महल भी मौजूद है। रानी कमलापति के बारे में कहा जाता है कि वह बहुत खूबसूरत थीं। इतिहासकारों की माने तो भोपाल से लगभग 60 किलोमीटर दूर गिन्नौरगढ़ था, जहां के राजा निजाम शाह थे। उस वक्त भोपाल भी निजाम शाह के कब्जे में था और निजाम शाह एक गोंड राजा थे, जिनकी सात बीवियां थीं, जिनमें से एक बीवी का नाम कमलापति था। लेकिन निजाम शाह का भतीजा आलम शाह अपने चाचा की सारी संपत्ति हड़पना चाहता था और रानी कमलापति को अपना बनाना चाहता था। आलम शाह ने रानी कमलापति को पाने के लिए अपने चाचा यानी निजाम शाह के खाने में जहर मिला दिया, जिससे निजाम शाह का निधन हो गया। निजाम शाह की मौत के बाद आलम शाह ने राज्य पर कब्जा कर लिया और मौत के बाद रानी कमलापति अपने बेटे नवल शाह के साथ भोपाल के महल में रहने लगी। लेकिन रानी कमलापति के दिमाग में अपने पति की हत्या का बदला लेना चल रहा था। ऐसे में रानी कमलापति ने दोस्त मोहम्मद खान से मदद मांगी। मोहम्मद खान उस वक्त अब के इस्लामपुर में शासन कर रहे थे। मदद करने पर रानी कमलापति ने उनको बदले में एक लाख अशर्फियां देने का वादा किया। दोस्त मोहम्मद खान ने आलम शाह की हत्या कर दी। इसके बाद रानी दोस्त मोहम्मद खान को सिर्फ पचास हजार अशर्फियां ही दे पाई और बाकी बचे पैसों के बदले उन्होंने भोपाल का एक हिस्सा दे दिया। वहीं इतिहासकार शंभू दयाल गुरु का कहना है कि जब तक रानी कमलापति जिंदा रहीं तब तक दोस्त मोहम्मद खान ने कभी भी उन पर हमला नहीं किया। उन्होंने भोपाल पर कब्जा उनकी मौत के बाद ही किया। उन्होंने बताया कि दोस्त मोहम्मद खान के साथ उनके काफ़ी अच्छे संबंध रहे। स्रोतों के अनुसार रानी कमलापति ने सन 1723 में अपनी जीवन लीला समाप्त की।
उनकी मृत्यु के बाद भोपाल में नवाबों का कब्जा हुआ। नारी अस्मिता और अपनी संस्कृति की रक्षा के लिए रानी कमलापति ने जल समाधि लेकर इतिहास में अमिट स्थान बनाया है। लेकिन हिस्ट्री टेलर और भोपाल में हेरिटेज वॉक आयोजन करने वाले सिकंदर मलिक का कहना है कि ऐसा कोई प्रमाण नहीं मिलता है कि दोस्त मोहम्मद खान की वजह से रानी कमलापति ने अपना जीवन समाप्त किया। उन्होंने कहा, जिस छोटे तालाब के बारे में कहा जा रहा है कि उन्होंने अपना जीवन उस तालाब में समाप्त किया, वो उस वक्त मौजूद ही नहीं था।